अपना वजन उठाते हैं। फिल्म निर्माताओं और लेखकों को कथा को इस तरह प्रस्तुत करना चाहिए कि कहानी के किसी भी बिंदु पर यह बहुत जोरदार न हो। हिंदी सिनेमा ने अतीत में कुछ दिलचस्प कोर्ट रूम ड्रामा दिए हैं। हमारे पास पिंक, मुल्क, सेक्शन 375 और नो वन किल्ड जेसिका हैं और इनमें से अधिकांश कोर्टरूम ड्रामा ने दर्शकों के साथ उस तरह के विषय के लिए प्रतिध्वनित किया है, जिस तरह के विषय से उन्होंने निपटा और इसे दर्शकों के सामने कैसे प्रस्तुत किया गया। Sirf Ek Bandaa Kaafi Hai, जिसका अनुवाद केवल एक व्यक्ति के लिए पर्याप्त है, सच्ची घटनाओं पर आधारित है। Apoorv Singh Karki द्वारा निर्देशित यह फिल्म एक नाबालिग द्वारा एक प्रसिद्ध धर्मगुरु के खिलाफ दर्ज किए गए छेड़छाड़ के मामले और आरोपी को दोषी साबित करने के लिए लंबी, कड़ी लड़ाई लड़ने के बारे में है। 2013 में सेट Sirf Ek Bandaa Kaafi Hai की शुरुआत नू नाम की एक लड़की के साथ होती है, जो दिल्ली के एक स्थानीय पुलिस स्टेशन में एक तांत्रिक के खिलाफ छेड़छाड़ का मामला दर्ज कराती है। नू के नाबालिग होने के कारण उसके माता-पिता उसके साथ हैं और वे उसके फैसले के समर्थक हैं। जैसे ही मुकदमा दायर किया जाता है, इस तांत्रिक के समर्थकों की एक फौज होती है जो गिरफ्तारी को रोकने की कोशिश करती है। गिरफ्तारी जोधपुर, राजस्थान में दिल्ली पुलिस द्वारा की जाती है और तांत्रिक को 2012 के पॉक्सो अधिनियम के तहत कुछ ही समय में सलाखों के पीछे भेज दिया जाता है। शहर में मुकदमा शुरू होता है, जिसके बाद मीडिया आरोपी और पीड़ित दोनों को लगातार परेशान करता है। इस तरह का एक हाई प्रोफाइल मामला हमेशा शक्तिशाली के पक्ष में समाप्त होता है। दूसरी ओर नू और उसका परिवार उस युवा लड़की के लिए कुछ न्याय की उम्मीद कर रहे हैं। दुर्भाग्य से उन्हें सौंपा गया अभियोजन पक्ष का वकील तांत्रिक की कठपुतली निकला। यह नू के परिवार को जोधपुर से एक और वकील पूनम चंद सोलंकी उर्फ पीसी सोलंकी को नियुक्त करने के लिए मजबूर करता है। इस आदमी को पॉक्सो अधिनियम से संबंधित कई मामलों पर काम करने के लिए जाना जाता है और वह जल्द ही नू को वह न्याय दिलाने के लिए अपनी लड़ाई शुरू कर देता है जिसकी वह हकदार है। पीसी सोलंकी द्वारा दिए गए आखिरी मोनोलॉग को छोड़कर किसी भी डायलॉग ने कोई गहरा प्रभाव नहीं छोड़ा। फिर से किसी को भी ओवर टॉप ड्रामा की जरूरत नहीं है, लेकिन यहाँ स्क्रीन प्ले को रहस्य धारदार तरह की कथा की जरूरत थी जो दर्शकों को आश्चर्यचकित कर दे कि मामला अंत में किसके पक्ष में होगा। फिल्म में इन घटकों की कमी के कारण एक समय के बाद Sirf Ek Bandaa Kaafi Hai का अनुमान लगाया जा सकता था। लीड को बहुत सारे दृश्य दिए गए जहां वह आगे आएगा और बचाव पक्ष द्वारा दिए गए तर्क से संबंधित तकनीकीता के बारे में सही बिंदु प्रस्तुत करेगा।
फिल्म के नायक और जिन लोगों का वह प्रतिनिधित्व करता है, उन्हें ज्यादा झटके नहीं झेलने पड़ते। इस तरह की अदालती नाटक की कहानियों में एक झटके की आवश्यकता होती है, जिससे उस प्रणाली में लीड के विश्वास को हिलाया जा सके जिससे उसे सफल होना चाहिए। लेकिन इस फिल्म में ऐसा लग रहा था कि पीसी सोलंकी के पास बचाव पक्ष की हर बात का जवाब और समाधान था। इसने पटकथा को बहुत सरल और जटिलता और परतों से रहित बना दिया। अंत आश्चर्यजनक था। लेखक दीपक किंगरानी ने पटकथा की परतों और पात्रों के लिए जटिलता देने में ज्यादा समय नहीं लगाया। पूरी कहानी ब्लैक एंड व्हाइट में थी, जो देखने के अनुभव को थकाऊ बना देती थी। दीपक किंगरानी और निर्देशक Apoorv Singh Karki द्वारा इस्तेमाल की गई घिसी पिटी कहानी कहने की तकनीक इस फिल्म को कुछ ऐसा बनाने के लिए जिम्मेदार थी, जो आगे क्या होगा इसका कोई रहस्य नहीं था। फिल्म की शुरुआत में दिखाई गई अत्यावश्यकता की भावना जल्दी ही मर गई। गवाहों का मारा जाना, भगवान और उसके गुर्गों ने यह सुनिश्चित करने के लिए इन सभी अपराधों को अंजाम दिया कि मामला उनके पक्ष में हो, इसने कथा को दोहराव भी बना दिया। दर्शक अपनी ताकत दिखाने के लिए अभियुक्तों द्वारा इस्तेमाल किए गए एमओ को समझने के लिए काफी समझदार हैं। दो घंटे सात मिनट चलने वाली फिल्म में इसे बार बार डालने की जरूरत नहीं है। बहुत ही बुनियादी पटकथा के कारण इसने निर्देशक Apoorv Singh Karki को कहानी के साथ प्रयोग करने के लिए कोई जगह नहीं दी। निर्देशक द्वारा पटकथा के सीधे व्यवहार ने इस फिल्म को बहुप्रतीक्षित कोर्ट रूम ड्रामा में बदलने के लिए कोई तनाव पैदा नहीं किया। घिसे पिटे बेटे का अंत में अपहरण हो जाना ताबूत में कील थी। मुख्य कलाकारों का प्रदर्शन हालांकि इस फिल्म के लिए अन्य बचत अनुग्रह था, क्योंकि यदि आप Manoj Bajpayee और विपिन शर्मा को एक ऐसी फिल्म में शामिल करते हैं जिसमें कथा के रूप में पेश करने के लिए कुछ भी नहीं है, तो आप आश्वस्त हो सकते हैं कि उनका प्रदर्शन आपको निराश नहीं करेगा। मनोज कोई भी भूमिका निभा सकते हैं और उसमें महारत हासिल कर सकते हैं। अवधि एक वकील के रूप में जो नू और उसके परिवार को न्याय दिलाने में मदद करने के लिए अतिरिक्त प्रयास करेगा, मनोज उस ताकत को चित्रित कर सकता है जिसमें उसे शक्तिशाली का सामना बड़ी आसानी से करना पड़ता है। वह अपने अंतिम एकालाप में अपने कमजोर पक्ष को भी प्रदर्शित करता है, जिसे समापन वक्तव्य के रूप में प्रस्तुत किया गया है। यह सीन उनके महान अभिनेता होने का प्रमाण है। उनकी बॉडी लैंग्वेज और इमोशन पर्दे पर इतनी तीव्रता लाते हैं। इस तरह के एक अद्भुत दृश्य को लिखने के लिए लेखक को बधाई, लेकिन यह Manoj Bajpayee का प्रदर्शन है जिसने इस दृश्य को वह प्रभाव दिया जिसकी उसे आवश्यकता थी। छेड़छाड़ की शिकार नू के रूप में Adrija भी एक निश्चित स्त्री शक्ति को सामने लाती है जो पूछताछ से डरती नहीं है, भले ही वह जानती है कि उस पर एक हजार आरोप लगाए जाएंगे। आधे से अधिक फिल्म के लिए Adrija स्पष्ट कारणों के लिए अपना चेहरा ढक कर रखती है और यहाँ तक कि उन दृश्यों में भी वह अपने उल्लंघन और विश्वासघात के दर्द को व्यक्त करती है।
कुल मिलाकर Sirf Ek Bandaa Kaafi Hai एक पूरे उत्पाद के रूप में औसत है, लेकिन अगर आप कुछ अविश्वसनीय प्रदर्शनों की तलाश कर रहे हैं और उपर्युक्त दोषों पर ध्यान नहीं देते हैं तो आगे बढ़े और इस फिल्म को अपना समय दें।